आज हम सीखेंगे designer latkan banana. तो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर दो कलर के फैब्रिक लिए हैं और यहाँ पर देखिए इस छोटे वाले फैब्रिक को हमने यहाँ पर लंबाई और चौड़ाई इस तरीके से ली है। इसके बाद देखिए जो बड़े वाला फैब्रिक है उसकी लंबाई चौड़ाई हमें इससे आधा इंच एक्स्ट्रा रखना है इस तरीके से। अब इसके बाद देखिए इस फैब्रिक को हमें इस तरीके से फोल्ड करना है। इसकी बराबर नोक को लेंगे और सेंटर वाले हिस्से में फोल्ड कर लेंगे और उसके बाद हमें सिलाई को इस तरीके से पेस्ट करना है। इस तरीके से देखिए हमने सिलाई को पेस्ट कर लिया है। अब दूसरा वाला जो पार्ट है उसमें भी हमें इसी तरीके से सिलाई को पेस्ट करना है। पहले से इस तरीके से ट्रिंगल आकार में फोल्ड करेंगे और उसके बाद देखिए यहाँ से इस तरीके से सिलाई को पेस्ट करना है। देखिए इस तरीके से हमने दोनों में इस तरीके से सिलाई को पेस्ट कर लिया है। अब इसके बाद यहाँ पर देखिए डोरी लेंगे हम रेडीमेड और यहाँ पर देखिए जो बड़े वाला फैब्रिक है उसको नीचे रखना है और छोटे वाले फैब्रिक को ऊपर रखना है। उसके बाद देखिए डोरी को सेंटर वाले हिस्से में रखेंगे और जो टिंगल आकार का कोना है उसको इस तरीके से फोल्ड करना है और दूसरे कोने को भी इसी तरीके से फोल्ड करना है सेंटर वाले हिस्से में। दोनों को इस तरीके से बराबर में कर लेंगे और उसके बाद एक बार और फोल्ड कर देंगे इस तरीके से। अब इसके ऊपर से हमें सिलाई को पेस्ट करना है तो इसको अच्छी तरीके से डबल सिलाई करके पेस्ट कर लें आप। तो इस तरीके से देखिए हमने सिलाई को अच्छी तरीके से पेस्ट कर लिया है। अब इसको इस तरीके से हमें सीधा करना है। देखिए हल्के हाथे से इसको इस तरीके से सीधा कर लेंगे डिज़ाइन को। तो इस तरीके से देखिए हमारा जो लटकन है वो बनकर रेडी हो गया है। तो फ्रेंड्स दूसरा लटकन भी आप इसी तरीके से बनाकर तैयार कर लें। तो फ्रेंड्स कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये सिंपल लटकन की वीडियो कैसी लगी। और फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ऑन कर लें, इससे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। Thank you.